तो वहीं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने प्रेस वार्ता करते हुए प्रदेश सरकार पर जमकर हमला बोला है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि प्रदेश और देश में लोग बहुत तकलीफ में हैं। कोरोना जैसी वैश्विक महामारी ने चारों तरफ से घेर लिया है और वैक्सीन लगवाने के बाद भी लोग बीमार हो रहे हैं। सरकार की ओर से कोई तैयारी नहीं की गई है। आंकड़े छिपाकर सरकार वाहवाही करवा रही है। कोरोना वैक्सीन की जगह रैबीज लगा दी जाती है। जिम्मेदार लोग बाहर घूम रहे हैं।
दवाइयाँ नहीं हैं, अस्पताल में एडमिट नहीं हो सकते। जो आपको बहुत ज़रूरत की दवाई है वो पर्याप्त है ही नहीं, टेस्ट नहीं हो पा रहे। और अगर टेस्ट हो भी रहे हैं तो जिस समय उनका रिजल्ट आना चाहिए था, रिजल्ट में भी डिले कर रहे हैं। और वैक्सीन लग जाने के बाद भी लोग इस बीमारी से परेशान हैं, बीमार हो गए। अगर लखनऊ की जो प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, अगर उस इंस्टीट्यूशन के लोग भी ऐसी बीमारी से तकलीफ में चले जाएं तो आखिरकार आम जनता का इलाज कौन करेगा? अस्पतालों की जो दुर्दशा की है, क्योंकि सरकार ने कोई तैयारी नहीं की, सरकार अपनी वाहवाही में रही। जब बीमारी खत्म हो जाती तो वाहवाही होती तो ठीक था, लेकिन बीमारी को छिपा करके, आंकड़ों को छिपा करके, जानकारी को छिपा करके और अपनी वाहवाही की खुशी मना रहे थे। क्या कोई ये सोच सकता है वैक्सीन की जगह जो वैक्सीन लगनी चाहिए थी वो कुत्ते वाली दवाई लग जाए? इससे दर्दनाक, इससे खराब क्या हो सकता है? और फिर आखिरकार सरकार की जो जिम्मेदारी है वो सरकार क्यों नहीं जिम्मेदारी निभा रही है? इनके लिए चुनाव जरूरी है, जान जरूरी नहीं है।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।